विद्यार्थी की ओर से मैं अपनी कुछ बातें आप लोगों के सामने रखना चाहती हूँ। साहित्य जगत में अपने संपूर्ण जीवन को कविता के लिए समर्पित करने वाले कवियों के कवि शमशेर नए युग का सूत्रपात करते हैं। दो दिवसीय संगोष्ठी में Shamsher Bahadur Singh का बहुआयामी व्यक्तित्व का खुलासा हुआ है। समस्त प्रपत्र वाचनों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि शब्दों के जादूगर थे। उनकी कविता में व्यक्त सौंदर्य बिंब से यह पता चलता है कि उनकी भाषा बेजोड़ थी। उन्होंने हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी में अपनी लेखनी चला चुके हैं। वे स्वभाव से शर्मीले थे और उनका अंदाज़ा सूफियाना था। जैसा कि ज्ञात है कि वे गरीबी गरीब थे, इस कारण हिंदुस्तान के सामाजिकता उनकी कविताओं में देखी जा सकती है। उनकी कविताओं में कविताओं की खास बात यह है कि दिल को छूने वाली भावना से ओतप्रोत है। इस संगोष्ठी में शमशेर को कई उर्दू के प्रसिद्ध लेखकों के साथ जोड़ा है। हिंदी तथा उर्दू साहित्य शोधार्थियों के लिए साहित्य पाथेय है। इसके साथ यह भी मैं कहना चाहूँगी कि शमशेर पर आधारित इस संगोष्ठी में व्यक्तित्व तथा कृतित्व का बहुआयामी परत खुली है। इस कारण उनकी साहित्य में तुलनात्मक, सामाजिक, सौंदर्यबोधपरक, बिंबात्मक, शैली वैज्ञानिक तथा रूपात्मक आदि अनेक क्षेत्र अनुसंधान के अनगिनत राहें खुली हैं। अतः शोधार्थी को इस दिशा में विचार करने की अति आवश्यकता है। मैं अपनी ओर से एक बात कहना चाहती हूँ कि कट्टी प्रोफेसर कट्टीमनी जी कह रहे थे कि हिंदी विद्यार्थियों को उर्दू सीखने का अवसर प्रदान करना चाहिए। प्रदान करने के लिए उर्दू विश्वविद्यालय से उन्होंने कहा है। इस बात से मैं बहुत खुश हूँ और सहमत हूँ, क्योंकि हमारे हिंदी के विद्यार्थियों को उर्दू के जब शब्द आते हैं तो बड़ी दिक्कत होती है। अब शोध में हम देखते हैं कि विद्यार्थी जो है कि उर्दू भाषा है या लफ्ज़ है तो कहते हैं तो वो नहीं लेना चाहते। कुछ ऐसे लेखकों के पुस्तकें जब आती हैं तो पढ़ने के बाद कह देते हैं कि हम इस पर शोध नहीं करेंगे क्योंकि हमें भाषा नहीं समझ में आ रही है। तो मैं ये कामना करती हूँ उनसे कि आने वाले समय में ये काम बहुत जल्दी पूरा होगा। भाषा के जादूगर शमशेर की इन पंक्तियों के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करती हूँ। चुका भी हूँ मैं नहीं, चुका भी हूँ मैं नहीं, कहाँ किया मैंने प्रेम अभी, कहाँ किया मैंने प्रेम अभी, जब करूँगा प्रेम पिघल उठेंगे, जब करूँगा प्रेम पिघल उठेंगे युगों के भूधर, किंतु उठेंगे सात सागर, किंतु उठेंगे सात सागर, किंतु मैं हूँ मौन आज। धन्यवाद।